Hello everyone, welcome back to my channel, this is Glenn Garawals Mind Classes. कैसे हो आपसर्प? तो आज की जो वीडियो यानि की जो टॉपिक है मैं लेके आई हूं प्लेस वेल्यू और फेस वेल्यू पे. चाहि है? तो आज हम जिस टॉपिक में बात करेंगे वो है प्लेस वेल्यू और फेस वेल्यू तो चलिए करते हैं अपना टापिक और विडियो स्टार्ट पहले हम बात करेंगे प्लेस वेल्यू चीक है अगर आप बात करेंगे प्लेस वेल्यू क्या होती है प्लेस वेल्यू जैसे कि अगर आपको कोई नमबर दिया है उस नमबर में उस डिजिट की पॉजिशन क्या है उसको कहेंगे प्लेस वेल्यू चीक है जैसे कि अगर कोई नमबर दिया है चीक है 3147 आपको नमबर दिया है अब अगर हमने प्लेस वेल्यू देखनी है सब्सक्राइब करेंगे इसके लिए बनाएंगे एक प्लेस वेल्यू चार्ट ठीक है अब प्लेस वेल्यू चार्ट सब्सक्राइब करेंगे जब last visit होती है उसको हम पहले पस्पीडर करेंगे लेकिन पहले place लेटे चांट में आ लेते हैं last पे जो लिखा होता है visit वो start होता है ones place पे फिर 10th place, फिर 100th place, फिर 1000th place यह place value chart है अब यह आपको डिजिट दी है इसमें हम देखेंगे कि 4 कौन सी place में लिखा उसमें find the value 4 place तो last visit कौन से place पे होती है ones place और 4 कौन सी place पे है 7 जो है ones place पे है चीक है तो 4 कौन सी place में हो गया 10s place पे 1 100s की place में और 3 1000 की place पे चीक है यह तो अभी हमें पता चला है कि कौन से visit की कौन सी place है चीक है 7 ones 4 10s 1 100s और 3 1000 की place में है लेकिन हमें place value find करनी है तो हम value कैसे find करेंगे ones क्या होता है one और 10s क्या होता है 10 100s और यह होता है 1000 चीक है अगर हमने place value find करनी है चीक है तो place value कैसे find करेंगे जो place में जो visit है उसको किससे multiply कर देंगे 10s यानि कि जिस place में को visit होगी उससे हम multiply कर देंगे visit को चीक है तो 4 10s की place में था 4 x 10 क्या हो गया 40 चीक है तो यानि कि place value of 4 कितनी हो गई 40 चीक है अगर हमने 7 की place value find करनी है तो कैसे करेंगे 7 को multiply कर देंगे 1 के सब्सक्राइब तो 7 की place value क्या होगी 7 अगर हमने 1 की place value find करनी है तो 1 को किस से multiply करेंगे 100 चीक है तो इसकी place value क्या होगी 1 की 100 अगर हमने 3 की place value find करनी है तो 3 को किस से multiply कर देंगे जिस place में हो है यानि की thousand से तो 3 की place value क्या हो गई 3000 चीक है इस तरह से हम place value find करेंगे यह तो बात ही place value की अगर हम बात करें place value की तो वो कैसे find करेंगे हम वह सेम डिजे ले लेते हैं सेम नंबर ले लेंगे 3147 अगर हम बात करें face value अगर हम उतना face किसी भी camera किसी भी mirror में देखते हैं तो अगर हम बात करें face value की तो face value का मतलब क्या होता है अगर कोई number दिया है उसमें से digit करो जो कोई digit है उसका अगर हमने face value देखती है तो वो सेम digit होगी यानि कि number itself आएगा यानि कि अगर मैं find करू find the face value of one तो one की face value क्या होगी one नहीं होगी क्यों क्यों क्योंकि number itself होता है face value जो number होगा जिसकी face value हमने find करनी है वो as it is आएगा ठीक है वो होगी face value तो यह ठीक और इसी तरह से अगर हमने जिसकी face value देखनी है तो हम कैसे देखेंगे face value of 3 क्या होगी 3 क्या होगी ठीक है अगर हम देखेंगे face value of 4 तो भी होगी 4 अगर हम 7 की face value देखेंगे तो उसकी face value होगी 7 तो इसका मतलब हम किसी इपी digit की अगर face value देखते है तो same digit ही आता है number itself तो यह थी वीडियो place value और face value के topic पे अगर यह आपको वीडियो अच्छी रगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और 7 notification bell icon को hit कीजिए तब तक लिए bye bye